Hello guys, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग रावण का पुतला बनाने वाले हैं और रावण के पुतला बनाने के लिए हमको एक चीज़ें चाहिए, वो हम आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले आपको रावण बनाने के लिए दो इक्वल साइज़ के सर्कल चाहिए और उसको मजबूत करने के लिए बीच में लकड़ियाँ बांधे आप, और एक छोटा साइज़ का सर्कल चाहिए। और उसका ढांचा बनाने के लिए आपको लकड़ियाँ चाहिए, फ्लेक्सिबल लकड़ियाँ लीजिएगा आप, और उसकी अपर पोर्शन बनाने के लिए पतली पतली लकड़ियाँ चाहिए। और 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 उसका और उसका ढांचे को बांधने के लिए आपको तार चाहिए। आपको इसे छोटे छोटे पीस कर लेने हैं और तार को बांधने के लिए आपको प्लायर चाहिए। आपको सर्कल में लकड़ी बांधने के लिए लोहे का तार चाहिए होगा। उसको आप ऐसे करके यू कर लीजिए। यू होने के बाद आपको लकड़ी में ऐसे करके डालना है। उसके बाद उसको ऐसे करके एक बार घुमा देना है। देखिए घूम गया ये। उसके बाद आप प्लायर को लेके इन दोनों को ऐसे पकड़ के घुमा दीजिएगा। और फिर आपको एक और तार लेना है। आपने जिधर की तरफ से बांधा है उसकी उल्टी तरफ पे लगा के बांधना है। दोबारा वही चीज़ करेंगे हम लोग, ताकि अच्छे से टाइट हो जाए और मजबूती से बन जाए। और आप लकड़ी के ढांचे में तार यूज़ करें, क्योंकि जब जलते वक्त रावण रस्सी जल्दी जल जाती है और रावण जल्दी गिर जाता है। बस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने रावण में चार लकड़ी बांध दी है और अब हम इसमें छोटा वाला सर्कल लगाएंगे। हम लोग को इसमें छोटा वाला सर्कल अभी सिर्फ ऐसे करके डालना है। इसमें आप अभी तार की मदद से ऐसे करके बांधिएगा नहीं, क्योंकि जो दूसरा वाला सर्कल इसमें लगेगा उसके हिसाब से देख के बीच में इसको बांधना होगा।
हाँ? अब हमने इसमें दोनों सर्किल जोड़ लिए हैं। अब इसमें हम बीच में ऐसे करके लकड़ी लगाएंगे। तो हमने बीच में लकड़ी बांध दी है और हमने उसकी और स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए ऐसे क्रॉस करके लकड़ी और बांधेंगे। अब हम लोग को लंबा तार लेना है और इन तीनों को बीच में बांध देना है ताकि इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए।